किसी भी देश प्रदेश के विकास के लिए सड़क और परिवहन जरूरी है। अगर ये व्यवस्थाएं नहीं होंगी तो लोग एक शहर से दूसरे शहर कैसे जाएंगे, कई दिन लग जाएंगे। योजनाएं लेकर आई जाती हैं, शहरों से गांवों को जोड़ने और शहरों के कनेक्टिविटी के लिए सड़क बनती है, फिर बसें इसमें दौड़ाई जाती हैं। लेकिन सोचिए, योजना आ जाए, सरकार की तरफ से टेंडर जारी हो जाए, पैसे मिल जाए, सड़क पर बस ना दिखे तो कौन जिम्मेदार। और पूरा मामला आपको बताते हैं। दरअसल एक ट्रांसपोर्टर ने आरोप लगाया कि 14 महीने पहले निगम की तरफ से सिटी बसों के टेंडर निकाले गए थे। राजधानी में सड़सठ बसें चलनी थीं, लेकिन 14 महीने बीतने के बाद महज 45 बस चली। आरोप यह भी है कि जो बस चल रही है उसमें पुरानी बसों का सामान लगा है। मतलब कबाड़ का जुगाड़ है ये, कभी भी इससे हादसा हो सकता है। उन बसों की कोई जांच तक नहीं हुई, सड़सठ बसें नहीं चली, पैसे जारी कर दिए गए। टेंडर एक करोड़ चौबीस लाख का हुआ था। राशि के भुगतान के बदले सभी को बस, बस चलने के बाद राशि का भुगतान होना था। अधिकारियों की माना यह जा रहा है कि पूर्व अधिकारियों की मिलीभगत के चलते तिरासी लाख पच्चीस हजार रुपए का भुगतान कर दिया गया और बसें अब तक शुरू हो नहीं पाई हैं।
प्रदेश के कई जिलों में सिटी बस का परिचालन किया गया, कई जिलों में परिचालन पूरी तरह से ठप है। राजधानी रायपुर में एक वक्त था जब सिटी बसें सड़कों पर दिखती थी, लेकिन अभी एक बड़ी धांधली, बड़ी गड़बड़ी है वो उजागर हुई है। हमारे बीच अनवर जी हैं जिन्होंने इसकी शिकायत की है और किस तरह का रायपुर के सिटी बस में भ्रष्टाचार हुआ है, हम सीधा उन्हीं से बात करेंगे। बताएंगे कितने बसों की अनुमति मिली थी, कितने बसें सड़कों पर चल रही है, किस तरह की गड़बड़ी हुई है।
देखिए, 67 सिटी बसें जो मैं पहले पाँच साल तक संचालन किया और बोला भैया अब नया टेंडर करेंगे, जो भी तीन करोड़ से कम पैसा लेगा हम उसको ये टेंडर दे देंगे। लेकिन 45 दिन के अंदर इन गाड़ियों को संचालन करना था। मनीष ट्रेवल्स ने 45 दिन के अंदर, आज चौदह महीना हो गया, गाड़ियों को संचालन मात्र 27 गाड़ियों किया और मनीष ट्रेवल्स ने 45 गाड़ियों का तिरासी लाख रुपया रिलीज भी कर लिया। फिर मनीष ट्रेवल्स ने जब 45 दिन के अंदर गाड़ियों को रिलीज बना के कंप्लीट नहीं किया तो उसको सरकार ने पैसा क्यों रिलीज किया?
एक बार आप सिंगल टेंडर किए थे, दो करोड़ पचहत्तर लाख रुपए आपने रेट भरा, बावजूद इसके एक करोड़ चौबीस लाख में दिया गया, ये भी एक बड़ी गड़बड़ी है।
देखिए, हमने दो करोड़ चौबीस लाख रुपए जो हमने पचहत्तर लाख रुपए भरा था, वो ये था कि उन गाड़ियों में जायज इतना खर्चा था, लेकिन मनीष ट्रेवल्स ने क्या किया, उसको टेंडर को प्राप्त करना था और एक सोची समझी साजिश थी जिसके द्वारा साथ में किया हो, अधिकारियों के थ्रू किया हो, जिसके द्वारा किया हो कि मैं पहले टेंडर इतना लूँगा, बाद में इन गाड़ियों को कैंसिल कर दूंगा।
लेकिन ये जो दस्तावेज, ये शिकायत बता रहा है कि एक बड़े ट्रेवल एजेंसी को फ़ायदा पहुंचाने के लिए करोड़ों के वारे न्यारे कर दिए। देखना होगा कि अब अधिकारी किस तरह की जांच करते हैं। कैमरा पर्सन राजेंद्र चौधरी के साथ Yugal Tiwari, news18 raipur, Chhattisgarh.
City buses में जहाँ पे भी इशू है हम लोग उसको अध्ययन कर रहे हैं, जहाँ पे ये है और कुछ शिकायतें प्राप्त हुई है उसके आधार पे हम लोग कार्रवाई भी कर रहे हैं। नेक्स्ट हमारा एक मीटिंग रहता है कलेक्टर सर की अध्यक्षता में, उस पर हम लोग सारे बिंदुओं को हम लोग रखेंगे और जो आगे की कार्रवाई होगी उसमें हम लोग निर्णय लेंगे।
अगर गड़बड़ियाँ पाई जाएंगी तो टेंडर भी निरस्त हो सकते हैं।
हम लोग पहले मीटिंग में ये रखते हैं, तो जैसे भी नीतिगत ये नियम, नियम तो जो कार्रवाई हो सकती है हम लोग ये करेंगे।
राजधानी रायपुर में सड़सठ सिटी बसों का संचालन होना था और बाकायदा उसके लिए टेंडर भी हुआ, लेकिन अभी तक मात्र 45 बसें हैं उसका संचालन हो रहा है। और ये है डिपो और यहाँ पर 17 ऐसे वाहन हैं जो कंडम अवस्था में पड़ा हुआ है, बसों का परिचालन नहीं हुआ है, लेकिन 45 से अधिक लाखों का भुगतान है हो गया है इन बसों के लिए, लगभग जो भुगतान कर दिया गया है। और सबसे खास बात यही है कि भुगतान करने के बाद, टेंडर होने के बाद भी सिटी बसों का परिचालन नहीं हो सका है और इसकी शिकायत की गई है। और टेंडर होने के बाद जो गड़बड़ियाँ सामने आई हैं उसकी शिकायत की गई है। कई ऐसे बस हैं जिनके एसी गायब हैं और अन्य सामान गायब हैं और इसके बाद अब इसकी जांच की जा रही है। फिलहाल सिटी बसों को लेकर के, उसके परिचालन को लेकर के बाकायदा पुराने जो वेंडर हैं उन्होंने शिकायत की है और अब उसकी जांच निगम है वो कर रही है। कैमरा पर्सन राजेंद्र चौधरी के साथ युगल तिवारी, News18 raipur, Chhattisgarh.
और इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। खबरें जारी रहेंगी।